बॉलिवुड के दबंग खान यानि सल्मान खान की सेक्योरिटी को लेकर इन दिनों उनकी फैमिली और फैन्स काफी टेंशन में है नमस्कार दी फोर्थ पीडर में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ अंजली दर असल बॉलिवुड के सूपरस्टार को एक बार फिर जान से मारने की धमकी मिली है वैसे ये पहली बार नहीं है जब सल्मान खान को जान से मारने की धमकी मिली है इससे पहले भी कई बार उन्हें ऐसी डेथ थ्रेट मिल चुकी है वॉलिवुड एक्टर सल्मान खान लॉरिंस गैंग की हिट लिस्ट में है। लॉरिंस गैंग उन्हें मारने की कोशिश में लगा हुआ है। यह बात कतित तौर पर कनाडा में छिपकर बैठे गैंग्स्टर लॉरिंस के करीबी गोल्डी बरार ने एक मीडिया चैनल को इंटर मारेंगे। गोल्डी ने कहा कि उनकी यह बात सिर्फ सल्मान खान तक ही सीमित नहीं है। जब तक वे जीवीत हैं अपने सबी दुश्मनों के खिलाफ अपने प्रयास जारी रखेंगे। सल्मान खान निशाने पर हैं इसमें कोई शक नहीं है। वे कोशिश करते रहेंगे और जब वे सफल होंगे तो सभी को इसका पता चल जाएगा। आपको बता दें कि बीते साल पंजाबी सिंगर सिद्धु मुसेवाला की हत्या के पीछे भी लौरेंस का ही हाथ था। वहीं इस पूरी घटना को विदेश में बैट कर गोल्डी बरार ने मैनेज किया था। ग कनेडा में भी Most Wanted अपराधियों की सूची में शामिल हो गया है। कनाडा के भगोडे टॉप 25 Most Wanted अपराधियों में उसे शामिल किया गया है। आखिरा से क्या वज़ए है जिसके कारण उन्हें सलमान खान से इतनी नफरत है। लौरेंस ने अपने इंटर्वियू में कहा था कि सलमान ने हमारे समाज को काफी नीचा दिखाया है। हमारे बिश्णोई समाज में पेड़ पौधो और जीवों को लेकर काफी मान्यता है। उसने हमारे समाज का अपमान किया। उसने हीरन की हत्या की। राजस्थान के बीका निर में बिश्णोई समाज का एक मंदिर है वहाँ सल्मान आकर माफी मांग ले अगर वो ऐसा करते हैं तो फिर उनसे हमारा कोई मतलब नहीं रह जाएगा और ऐसा नहीं करते हैं तो हम बगैर कानून का सहरा लिए अपने तरीके से हिसाब लेंगे सल्मान को लेकर उसके दिल में बच्पन से ही गुस्सा है उनकी इगो जरूर तोडएंगे हमारे समाज के लोगों को सल्मान ने पैसे भी ओफर किये थे लेकिन हम उनको दौलत के लिए नहीं अपने मकसद के लिए मारेंगे बता दें कि इससे पहले एक मीडिया संस्थान द्वारा लिए गए इंटर्व्यू में गैंस्टर लॉरेंस बिस्नोई ने कहा था कि सल्मान माफी मांगो लॉरेंस ने सल्मान खान को साफ साफ धमकी दी थी वहीं इसके बाद एक्टर की टीम को धमकी भरा इमिल भी मिला था जिसमें लिखा था कि ग वॉक्स आफिस पर बीते 13 साल में यह सलमान की सबसे कमजोर फिल्म साबित हुई है। उनकी आने वाली अगली फिल्म टाइगर 3 होगी इसमें सलमान खान, काट्रीना कैफ और इमरान हासमी के साथ दिखेंगे। यह फिल्म 2020 में दिवाली के समय रिलीज होने की संभावना है। धन्यवाद अभी के लिए बस इतना ही बने रहे दिफोर्ट पिलर के साथ। शुक्रिया